हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता ही है कि काफ़ी सारे रिसर्च रिपोर्ट्स भी मैं आप लोगों के सामने लेकर यहाँ पे आते रहता हूँ, जो कि किसी पर्टिकुलर कंपनी से रिलेटेड होता है या फिर कभी-कभी किसी पर्टिकुलर सेक्टर से रिलेटेड होता है, बिजनेस से रिलेटेड होता है। एंड फिलहाल आप सभी लोगों को पता ही है, ऐसे काफ़ी सारे रिपोर्ट हमारे भारत देश के ऊपर भी यहाँ पे निकल रहे हैं, हमारे भारत देश की इकोनॉमी के ऊपर निकल रहे हैं। एंड वैसे ही काफ़ी सारे रिपोर्ट हमारे भारत देश के कुछ पर्टिकुलर सेक्टर है वो कितने परसेंट से ग्रो कर सकते हैं, आने वाले समय में वो सेक्टर कितना अच्छा कर सकता है, उसको कितना बिजनेस मिल सकता है, ऐसे भी काफ़ी सारे रिपोर्ट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में भी अगर हम लोग बात करें, एक रिसर्च रिपोर्ट की हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं और ये रिसर्च रिपोर्ट कौन से सेक्टर के लिए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, तो दोस्तों वो है एडवर्टीजमेंट सेक्टर। यस, एडवर्टीजमेंट आप सभी लोगों को पता है काफ़ी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट यहाँ पे रहता है, किस चीज़ के चलते, बिजनेस के चलते, मार्केटिंग के चलते। अगर आपने अच्छा प्रोडक्ट बनाया है एंड अगर उसका प्रॉपरली अगर आप एडवर्टीजमेंट ही नहीं करते हो तो लोगों तक वो प्रोडक्ट या फिर सर्विस पहुँचेगी ही नहीं, ठीक है। एंड इसका उल्टा भी होता है, उल्टा मतलब एकदम ही ख़राब प्रोडक्ट है, कुछ भी नहीं है, बट एकदम फर्स्ट क्लास मार्केटिंग एडवर्टीजमेंट अगर आप करते हो तो शायद से लोग उस प्रोडक्ट को एटलीस्ट एक बार तो खरीदे, ठीक है। ऑब्वियसली अगर प्रोडक्ट खराब खराब रहेगा, सर्विसेज खराब रहेगी तो रिपीटेड ऑर्डर्स तो यहाँ पे आएंगे नहीं, ठीक है, कन्वर्ट तो होगा नहीं, आपका रेशियो तो बहुत ही ख़राब यहाँ पे हो जाएगा। बट बताने का ओवरऑल मकसद क्या है कि आपके बिजनेस में एडवर्टीजमेंट स्पेंडिंग ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट यहाँ पे रहता है। एंड इसी से रिलेटेड हम लोगों को यहाँ पे रेड सीर की रिपोर्ट यहाँ पे सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो उसी रिपोर्ट को हम लोग थोड़ा सा पढ़ना यहाँ पे चाहेंगे एंड उसके बाद हम लोग शेयर्स के ऊपर जंप करेंगे कि एग्जैक्टली कौन से शेयर्स को इसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली फायदा यहाँ पे हो सकता है। सो रेड सीर की रिपोर्ट का टाइटल आप यहाँ पे देख सकते हो कि डिजिटल एड की जो स्पेंडिंग रहेगी हमारे भारत देश में आने वाले समय में कमाल की यहाँ पे ग्रो होने वाली है, क्योंकि इसके पीछे का रीज़न है जो कंजम्पशन भी है वो भी हमारे देश में अभी धीमे धीमे करके और ज़्यादा इंप्रूव होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। थोड़ा सा अभी इस रिपोर्ट को डिटेल में जानने की कोशिश अभी हम लोग यहाँ पे करेंगे। जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि रेड सीड की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हो जो सी ए जी आर रहता है, ठीक है, कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट की बात करें, सो एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड हम स्पेंडिंग की बात करें तो आठ से नौ परसेंट तक का ग्रोथ हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल सकता है। फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी एट के बीच तक का ये डेटा हम लोग को फिलहाल तो यहाँ पे बता रहा है। ऑब्वियसली ट्वेंटी फोर तो यहाँ पे स्टार्ट यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है, मतलब वो तो खत्म यहाँ पे हो जाएगा, बट ट्वेंटी एट तक ये रिपोर्टिंग यहाँ पे बताई जा रही है। एंड then next अगर हम लोग बात करें सबसे ज़्यादा जो खर्च यहाँ पे किया जाएगा वो डिजिटल एडवर्टीजमेंट के ऊपर यहाँ पे किया जाएगा, ठीक है। अभी पूरी दुनिया ही डिजिटल हो चुकी है, बच्चे बच्चे को यहाँ पे पता ही है भाई, हर कोई यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सेलफोन लेकर ही यहाँ पे चलता है, ठीक है। पहले एडवर्टीजमेंट सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुआ करती थी? यस, टेलीविज़न के ऊपर हुआ करती थी, टीवी के ऊपर। आज भी होता है, बट अभी टीवी अगर देखा गया देखता ही कौन है, बहुत कम लोग जो टीवी पे जो भी आप टीवी पे देखते हो वो सारा का सारा सब कुछ तो अभी सेलफोन के ऊपर तो आ ही चुका है, ठीक है। पहले हुआ करता था कि भाई मैच टीवी के ऊपर ही हम लोग देखा करते थे, सेलफोन के ऊपर नहीं, अभी सब कुछ ही हो गया, ठीक है। आप पूरा का पूरा अभी क्रिकेट मैच चल रहा है, आप फ़ोन के ऊपर भी देख सकते हो। तो टीवी अगर आप देखोगे तो मतलब ऑलमोस्ट वाइप आउट ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है धीमे धीमे करके। एंड आने वाले नेक्स्ट दस से पंद्रह साल की अगर हम बात करेंगे टेलीविजन तो मतलब ना के बराबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। सो बताने का मकसद क्या है कि डिजिटली अभी फ़ोन का ही इस्तेमाल सबसे ज़्यादा यहाँ पे होता है एंड वहीं पे सबसे ज़्यादा हम लोग को स्पेंडिंग भी देखने को यहाँ पे मिल रही है। और अगर हम लोग रिपोर्ट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि सिक्सटी परसेंट मार्केट शेयर आने वाले समय में जो भी एडवर्टीजमेंट की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी एट तक, मतलब नेक्स्ट फोर टू फाइव ईयर्स की बात कर रहे हैं, साठ टक्का मार्केट शेयर किसका होगा, डिजिटल एडवर्टीजमेंट का होगा। मतलब बाकी में अगर देखा गया तो आप लोगों को नॉर्मल ट्रेडिशनल न्यूज़पेपर अलग अलग चीज़ें के हिसाब से मार्केटिंग होते हुए देखने को मिलेगी, एडवर्टीजमेंट होते हुए देखने को मिलेगी। बट डबल डिजिट ग्रोथ की बात करें तो डिजिटल स्पेंडिंग ही हम लोग को सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर कैप्चर करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे हम ज़रूर कह सकते हैं पिछले कुछ समय से जो कंपनीज की जो स्पेंडिंग थी एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड थोड़ी बहुत कम होते हुए देखने को मिली थी, बिकॉज इकोनॉमिकली थोड़ा सा डाउन टर्न देखने को मिलता था, बट अभी सारी चीज़ें कम बैक करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है ई कॉमर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एजुकेशन की बात करें, गेमिंग की बात करें, कंज्यूमर ड्यूरेबल की बात करें, रिटेल ऑटो सेक्टर की बात करें, हर किसी सेगमेंट में हम लोग को एकदम आने वाले तीन से चार साल में या फिर पाँच साल में एकदम ही कमाल की ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो ग्रोथ यहाँ पे रहेगी। एंड अगर आप अपने प्रोडक्ट को, सर्विसेज को अगर एडवर्टीजमेंट के थ्रू प्रमोट ही नहीं करोगे तो फिर आप पीछे रहोगे, ये तो आप लोगों को यहाँ पे पता ही है। एंड एडवर्टीजमेंट की भी अलग-अलग माध्यम भी हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग भी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे कहें तो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज के हिसाब से भी आप एडवर्टीजमेंट यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एआई से रिलेटेड भी एडवर्टीजमेंट ज़बरदस्त हम लोग को देखने को मिला है। एआई तो आपको पता ही है, ऑलरेडी बहुत सारी कंपनियाँ एआई से रिलेटेड अपना काम भी यहाँ पे स्टार्ट यहाँ पे कर ही चुकी है कि अपना टारगेट ऑडियंस को वो ईजिली यहाँ पे कैच यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की सारी चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। एंड अगर हम लोग खास करके बात करें तो इत-, सबसे ज़्यादा मतलब ये एडवर्टीजमेंट अभी हम लोग को बढ़ते हुए क्यों देखने को यहाँ पे मिलने वाली है, बिकॉज ऑफ कंपटीशन। यस, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी आप फिलहाल देख सकते हो दोस्तों कि कंपटीशन के चलते, पहले तो आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि ये कंपनी का ऐड तो कभी, ब्रांड का ऐड तो कभी देखा ही नहीं था, बट अभी कैसे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो कंपटीशन इतना बढ़ रहा है दोस्तों कि वो ब्रांड, वो जो चीज़ है वो आपके आंखों के सामने यहाँ पे रहना चाहिए, वरना तुरंत रिप्लेस करने के लिए टाइम नहीं लगेगा। तो इसीलिए बहुत सारे कंपनियां एडवर्टीजमेंट के ऊपर लगातार स्पेंडिंग करते हुए देखने को मिलेगी। एंड डिजिटल प्लेटफॉर्म ही सबसे ज़्यादा इसमें क्या करेगा, बाजी मारेगा। सिक्सटी परसेंट तक का मार्केट शेयर उनका आने वाले चार से पाँच साल तक जाते हुए देखने को मिलने वाला है। सो ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि जो जितनी रिपोर्ट का क्रक्स था वो आप लोगों को समझ में आया होगा। एंड इसी चीज़ के चलते दोस्तों अगर देखा गया तो अभी हम लोग यहाँ पे आने वाले कि कौन से ऐसे शेयर्स है जिनको इस चीज़ का यहाँ पे फ़ायदा यहाँ पे मिल सकता है और अगर आप चाहो तो उनको स्टडी कर सकते हो, वो आपके सामने यहाँ पे मैं ज़रूर रखना चाहूँगा। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट येस एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड कौन कौन सी कंपनी जो अच्छा यहाँ पे काम करती है। देखिए ये जो पूरी इंडस्ट्री है, ये जो सेक्टर है, वही काफ़ी छोटा सेक्टर है, ठीक है। यहाँ पे आपको एकदम धूम धड़ाकेदार एकदम लाख दो लाख करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनियाँ नहीं देखने को मिलेगी, बहुत ही छोटी कंपनियाँ रहेगी। तो सेक्टर छोटा है, स्टॉक्स छोटे, तो वॉलेटिलिटी भी काफ़ी यहाँ पे रहेगी। तो बिगनर के लिए तो ये सेक्टर तो मतलब काफ़ी ज़्यादा रिस्की यहाँ पे हो सकता है। तो चलिए फिर भी हम लोग तीन चार कंपनीज को स्टडी करने की कोशिश करेंगे। पहली कंपनी है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है एफएल इंडिया, ठीक है। काफ़ी लोगों के दिमाग में यहाँ पे आ ही चुका होगा क्योंकि एफएल इंडिया को हम लोग कभी बहुत पुराने समय से यहाँ पे कवर यहाँ पे कर रहे हैं। पहले नौ सौ पे था, फिर नौ सौ पे स्टॉक जो था वो बढ़कर कितना चला गया, साढ़े पाँच हज़ार तक चला गया। उसके बाद बोनस स्प्लिट हो गया, इसलिए कंपनी अभी हज़ार के आसपास आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। एक लेवल पे अच्छी तेजी थी, उसके बाद एक कंसोलिडेशन फेज में ही फिलहाल तो स्टॉक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो एफएल इंडिया का भी बिजनेस अगर आप देखोगे, खास करके इनका जो काम है, देखिए और भी अलग अलग सर्विसेज में कंपनी एंगेज है, बट अगर आप देखोगे तो जो बोलते हैं ना इंटेलिजेंस के थ्रू ये सारी चीज़ें करते हुए देखने को मिल जाते हैं। मतलब जो आपको एड रिकमेंड होते हैं ना दोस्तों, ठीक है, वो कैसे यहाँ पे मतलब ट्रांसफॉर्म करके यहाँ पे आपके रिकमेंडेशन में वो ऐड आनी चाहिए, ठीक है। Better and better marketing strategy को और इम्प्रूव करने के लिए, प्रॉपरली आइडेंटिफाई करने के लिए, तो ये इसका काम यहाँ पे रहता है। किसका? एफएल इंडिया का। काफ़ी सारा डेटा है ना इनके पास। मैंने इससे रिलेटेड रिपीटेडली मैं सेम एग्जांपल क्यों देता हूँ, क्योंकि आप कनेक्ट कर पाओ। जैसे मैंने कहा था ना, आप एक काम करो ना, आप अभी जाओ और गिटार चेक कर लो कि best guitar under ten thousand, fifteen thousand, twenty thousand, ठीक है, आपको ऑटोमेटिकली गिटार से रिलेटेड एडवर्टीजमेंट आना स्टार्ट हो जाएंगे। सो, कैसे होता है ये? इसके पीछे ये टेक्नोलॉजी लगी हुई रहती है, ठीक है। ये रिकमेंडेशंस कैसे आपको आ जाते हैं? तो ये कंपनीज के पास आपका डेटा है भाई, वो आपको प्रॉपरली टारगेट करेंगे ही करेंगे, ठीक है। आप गिटार सर्च कर रहे हो एंड अगर आपको मान लीजिए प्रेशर कुकर का ऐड आता है, क्या करोगे आप उसका? आप स्किप करके आगे ही बढ़ोगे। बट अगर आपको गिटार का ऐड आता है, आप डेफिनेटली उसको देखोगे। तो ये सारा कैसा पॉसिबल होता है? तो ये वो टेक्नोलॉजी वाली कंपनी काम करती है। एफएल इंडिया एआई से रिलेटेड भी यहाँ पे काम करना स्टार्ट यहाँ पे कर चुके हैं कि अपने काम को वो और एफिशिएंट कैसे बनाए करके। तो इससे रिलेटेड भी कंपनी फिलहाल तो यहाँ पे काम करे। छोटी कंपनी रहेगी, पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, टेक्नोलॉजी सेगमेंट में कंपनी काम करती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखेंगे डिसेंट है, fifty six percent promoter, fourteen सवा fourteen percent F I S, fourteen and half percent से ज़्यादा D I S, almost fourteen percent public. So ज़रूर आप चाहो तो एफएल इंडिया को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। बैलेंस शीट भी कंपनी की अच्छी नज़र आ जाती है, आठ सौ करोड़ के रिजर्व से आप देख सकते हो। लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी जीरो नज़र आ जाता है। कैश भी कंपनी के पास डिसेंट हम लोग को देखने को मिल जाता है, लगभग पाँच सौ करोड़ के आसपास रफली। सो ये हो गई पहली कंपनी, कोई रिकमेंडेशन नहीं। सेकंड कंपनी की बात करें दोस्तों तो है वेरिटास एडवर्टीजमेंट लिमिटेड। यस, ये भी कंपनी चाहो तो आप स्टडी कर सकते हो। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो। देखिए अभी टॉप पे देखने को मिलेगा तो अच्छा है, तो ऐसा नहीं है भाई जब करेक्शन आएगा तो एकदम आराम से फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट ये कंपनियाँ टूट जाती है। इनको पैसा लगातार मिलना काफ़ी मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, अगर नहीं मिलेगा तो स्टॉक टूट जाएगा, अगर मिल जाएगा तो वापस रॉकेट यहाँ पे बन जाते हैं, नंबर अच्छे हो जाते हैं, ग्रोथ देखने को मिल जाती है। सो इनका भी काम वैसे ही है, इनके नाम में ही एडवर्टीजमेंट यहाँ पे आ जाता है। 2012 से कंपनी यहाँ पे काम करती है and company offer data driven marketing, advertising, उसी के साथ साथ monetization solution to the digital marketers, ठीक है, इससे रिलेटेड ही हम लोग को कंपनी का काम देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो ये छोटी कंपनी स्मॉल कैप है, 1300 करोड़ का मार्केट कैप देखने को यहाँ पे मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है तो आप देख सकते हो 37% प्रमोटर के पास है। बीच में आप देख सकते हो प्रमोटर 48 से 37 हो गए, तो क्या डरना चाहिए? नहीं, चेक करो भाई कि माल किधर जा रहा है। तो एफ ने उठाया भाई, 7 के बदले 23 हो गया, तो डरने की जरूरत नहीं। डी तो है भी नहीं, देखते भी नहीं इस कंपनी को, और बाकी पब्लिक के पास है, तो रिस्क तो काफ़ी ज़्यादा है भाई। है तो एक स्मॉल कैप कैटेगरी वाली, बट एक स्मॉल कैप कैटेगरी में एफ इतना बड़ा माल उठा रहा है, अच्छी बात है। चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। देखिए रिजर्व विजर्व बहुत छोटे रहेंगे, 50 करोड़ के रिजर्व है सिर्फ। कर्जा भी देखेंगे 22 लाख का कर्जा देखने को आप मिल रहा है। तो छोटी कंपनी, छोटी साइज की बैलेंस शीट है। नेक्स्ट अगर कंपनी की बात करेंगे दोस्तों तो वो है आप सभी यहाँ पे देख सकते हो ब्राइट आउटडोर मीडिया लिमिटेड, ठीक है, कोई रिकमेंडेशन नहीं, एकदम नैनो कैप टाइप की कंपनियां देखने को मिल जाती है, ठीक है, एकदम तेज़ी देखने को मिल रही है, ऐसे सडनली नीचे भी यहाँ पे आ जाएगी। कोई एक छोटा प्लेयर अगर माल भी बेच देगा बड़ा प्लेयर तो डेफिनेटली स्टॉक नीचे आ सकता है, बट इनका भी काम वही है दोस्तों, एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम लोग को इनके काम देखने को मिल जाते हैं। केवल चार छः सौ सात सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। ऐसे कंपनी में अगर आप देखोगे प्रमोटर 72 है, पब्लिक 20 है, चलो एफ I S कोई तो आ गया 7% की होल्डिंग क्या नाम पब्लिश यहाँ पे हो रहा है, तो एफ I S का नाम भी आप यहाँ पे देख सकते हो। देखिए ये मोटिवेशन नहीं होना चाहिए एफ I S ने खरीद लिया मैं भी खरीद लूँगा करके, कल वो चाहे तो बेच कर भी निकल सकते हैं। मेजर पोर्शन आपका बिजनेस को देखकर यहाँ पे जाना आना चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे आखिरी कंपनी की यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो वो आपके सामने आप यहाँ पे देख सकते हो क्राइम्स एडवर्टीजमेंट लिमिटेड की अगर हम बात करें दो सौ रुपये पे स्टॉक फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। आप जरूर चाहो तो इसको भी आप स्टडी कर सकते हो। 1986 से कंपनी स्टार्ट यहाँ पे बिजनेस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इनका भी जो काम है एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन एजेंसी से रिलेटेड कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है। बहुत छोटी कंपनी, 500 करोड़ का ही मार्केट कैप है, ठीक है। एंड अगर आप चेक करोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसे, प्रमोटर मैक्सिमम है, पब्लिक है, एंड बाकी एफ I S एक छोटा सा देखने को मिला है, पाँच सवा पाँच परसेंट की होल्डिंग लेकर बैठा हुआ है। सो कुल मिला के इन चार कंपनीज को आप चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। पहले दो कंपनियां थोड़े तो साइजेबल थी, बाकी दो कंपनियां थी वो बहुत ही छोटी थी, तो वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा रिस्क रहेगा। सो अगर आप एडवर्टीजमेंट सेक्टर के ऊपर ज़्यादा अगर बुलिश हो, अगर आप फोकस करना चाहते हो तो इस रिपोर्ट को भी गो थ्रू कर सकते हो और इन चार स्टॉक्स को भी चाहो तो स्टडी यहाँ पे करके अकॉर्डिंगली डिसीजन यहाँ पे ले सकते हो। तो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।